एशिया कप 2022 में टीम इंडिया अपने पहले मैच में पाकिस्तान का सामना करने जा रही है। दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में होने वाले इस मैच पर दुनिया भर के क्रिकेट फैंस की निगाहे रहने वाली हैं। भारत पाकिस्तान का क्रिकेट फेंस पेसबरे से इंतजार करते रहते हैं आईए जानते हैं आज होने वाले मैच की वो पांच बाते जो इसे बेहद स्पेशल बनाएंगी विराट कोहली की वापसी फिराट कोहली क्रिकेट से 41 दिनों के ब्रेक के बाद पाकिस्तान के खिलाफ मैच में उतर रहे हैं कोहली को हालिया जिमबाबे दोरे के लिए रेस्ट दिया गया था इस ब्रेक ने कोहली को एशिया कप के लिए खुद को मांसिक रूप से फ्रेश रखने में जरूर मदद किया होगा कोहली काफी अरसे से फॉर्म में नहीं रहे हैं ऐसे में फैंस को उमीर है कि पाकिस्तान के लाफ उनका बल्ला यम कर बोलेगा इसलिए साल जब दुबई के लिए मैदान पर दोनों टीमें टींटी वर्ल्ड कप के दुरान गुली थी तो बाबर आजब कीव में एराज कोहली की आगवाही वाली के इंडिया को 10 बिकेश से प्राजित किया था वर्ल कप के एखिफाश में पहली बार पाकिस्तान ने भारत को राजित किया था कोहली, रोहित, केल राहुल जैसे प्लेयर्स अब भी हार को नहीं भूले हैं अब भारतिय टीम के पास उस हार का बदला लेने का शांदार मोका है बतोर कप्तान रोहित का पाकिस्तान के खिलाब पहला T20 रोहित शर्मा पाकिस्तान के खिलाब पहली बार T20 इंटरनेशनल में कप्तानी करते दिखाई देने वाले हैं बैसे रोहित इससे पहले पाकिस्तान के खिलाब दो वंडे मैचों में कप्तानी कर चुके हैं गोर तलब है कि साल 2021 के T20 विश्युकप की स्मापती के बाद विराट कोहली ने कप्तानी छोड़ दी थी जिसके बाद प्रोहित को T20 कप्तान न्यूक किया गया था बात में उन्हें ODI और टेस्ट टीम की भी कप्तानी सौप दी गई थी हादिक के लिए ये है स्पेशल मकाबला टीम इंडिया की आल राउंडर हादिक पंडिया के लिए ये है मकाबला काफी स्पेशल होने जा रहा है साल 2018 के एशिया कप में पाकिस्तान के खिलाफ दुबई में के इंदबाजी के दुरान पंडिया को पीट के निचले हिस्से में तकलीफ आई थी जिसके कारण उन्हें स्ट्रेचर पर लादकर मेदान से बाहर लाया गया था पंडिया के लिए यह है इंदरी काफी समय तक मुसीबत पनी रही थी लेकिन अब वह पिछले आठ नो महीनों से पूरी तरह ले में दिख रहे हैं और बॉलिंग में भी कमाल दिखा रहे हैं स्टेडियम में दर्शको का सलाब दुबई क्रिकेट स्टेडियम में दर्शको का सलाब उमडने वाला है दोनों ही देशों के हजारो क्रिकेट फैंस इस मैच को देखने स्टेडियम में जुडेंगे मेदान पर तो दोनों देशों के खिलाफ जद्दो जहत करते दिखाई देंगे ही स्टैंड्स में भारत पाकिस्तान के दर्शकों के बीच प्रति द्वंदिता देखने को मिलेगा वैसे भी दर्शकों का बारवा प्लेयर कहा जाता है क्योंकि वह खिलाडियों में जोश और जुनून भरने का काम करते हैं